सितंबर महीना दरअसल यातायात के नियमों तोड़ने वालों के लिए एक बड़ा कठिन महीना आ गया है। अगर आपने यातायात के नियम तोड़े तो अब दो तीन सौ, पाँच सौ रुपये से बात नहीं बनेगी, बल्कि दसों हजार रुपये से भी अधिक देना पड़ सकता है। गुड़गांव का एक चालान ऐसा वायरल हो रहा है जिसमें दिखाया जा रहा है कि लगभग एक एक्टिवा का छब्बीस हजार रुपये का चालान हो गया और स्थिति यह है कि अब लोग विचार कर रहे हैं कि क्या वाकई इतना महँगा चालान होना चाहिए। कई राज्य सरकारों ने तो इसको लागू करने से मना कर दिया है। इसी संबंध में बात करते हैं पूर्व डीजीपी महेंद्र सिंह मलिक जी से। मलिक साहब, क्या स्थिति लगती है आपको कि क्या इतने भारी जुर्माने से लोग सुधरेंगे, या आपको लगता है कि जुर्माना लेना, जितना भारी भरकम जुर्माना लेना वो गलत है?
ये बात तो सही है कि ट्रैफिक वायलेशंस बहुत ज़्यादा हो रही थी, मोटर व्हीकल एक्सीडेंट्स भी हर साल बढ़ते जा रहे थे, लेकिन एकदम इतनी अचानक चार गुना पाँच गुना जुर्माना बढ़ा देना भी ज्यादती है, क्योंकि एकदम जुर्माना बढ़ाने से कोई ट्रैफिक वायलेशन रुकने वाली नहीं है। और इतिहास गवाह है कि आप कानून सख्त से सख्त बनाते रहें तब भी कानून तोड़ा जाता है। एक गरीब आदमी, जैसे आप बता रहे हो, छब्बीस हज़ार एक्टिवा फाइन हो गया और यहाँ पर एक हज़ार से लेके पचास हज़ार तक फाइन का प्रावधान है। ये फाइन की तादाद जो है बहुत ज़्यादती है, इसके अंदर पुनः विचार करने की जरूरत है। और वैसे भी इस पब्लिक के अंदर एक भय का वातावरण हो गया है। जब भय के कोई गाड़ी चलाएगा भय से तो एक्सीडेंट वैसे ही हो जाएगा एक्सीडेंट। और जो ट्रैफिक वायलेटर्स हैं वो तो शायद पकड़े ना जाए, गरीब आदमी पकड़ा जाएगा, ना ना भी करता होगा तो पुलिस वाले रोक के खड़े हो जाएंगे, क्योंकि फाइन की तादाद इतनी ज़्यादा है। वो भय से सोचेगा पुलिस को नहीं एक हज़ार देना पड़ेगा, पाँच सौ रुपये दे के चलते बनो। तो इससे इसके पुनः विचार करके और ठीक तरह नियम बनाए जाने चाहिए। और जो फाइन की तादाद है वो आम आदमी के लिए बहुत ज़्यादा है।
तो आपने सुना, दरअसल एक्स डीजीपी का साफ तौर पे कहना था कि जो फाइन की रकम है वो बहुत ज़्यादा है और ये बहुत ज़्यादा जो रकम है वो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को ज़्यादा जन्म देगी और भ्रष्टाचार की जो सीमा है उसको तेज़ी से बढ़ाएगी। सरकार को ज़रूरत है कि इन, इन नियमों पे सुधार करना चाहिए और जो भी मोटा फाइन लगाया है, जो भी भारी भरकम फाइन लगाने का सिस्टम प्रोविज़न बनाया है, उस पर पुनर्विचार करे ताकि नियमों में भी तब्दीलियाँ आ सके, लोग समझे कि ट्रैफिक वायलेट करेंगे तो जेब ढीली होगी, लेकिन ऐसी ढीली ना हो कि आपकी जेब ही कट जाए। वीडियो जर्नलिस्ट सियाराम के साथ कुमार रमेश, R9tv, Chandigarh.